Hello guys, welcome to special education. नमस्कार दोस्तों, स्वागत करता हूं आप सबका आपके अपने यूट्यूब चैनल में। सो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम करंट अफेयर के बारे में डिस्कस करेंगे और जैसा कि आप लोगों को पता है कि सेशन का नाम है Current Affairs Shorts. तो करंट अफेयर हम शॉर्ट्स में और ट्रिक्स के थ्रू डेली डिस्कस करते हैं। तो जो भी कैंडिडेट्स पहली बार चैनल पर विजिट कर रहे हैं, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर दबा लेना। और जो लोग पहली बार ये वाली वीडियो देख रहे हैं, तीन से चार मिनट की या फिर दो से तीन मिनट की आपको करंट अफेयर की वीडियोस मिल जाएगी, वो सारी जाके देख लेना। आपको एक बार देखने पर ही सारे करंट अफेयर्स याद हो जाएंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। कल एक्चुअली मैंने आपको दो क्वेश्चंस दिए थे जिसके बहुत सारे लोगों ने बहुत अच्छे से रिप्लाई किया। सबसे पहला रिप्लाई आया था अमनदीप कौर का और इनका फर्स्ट कमेंट आया था, जैसा कि इन्होंने यहाँ पे लिखा भी है, और डेली इनका फर्स्ट कमेंट आता है। I hope आप डेली ही ऐसे रिप्लाई करते रहोगे। इसके बाद दोस्तों जो कमेंट आया था सरबजीत कौर का रिप्लाई आया था, then आया था पेवन अमरीत जी का, उसके बाद अर्शप्रीत भाई का रिप्लाई आया था। इन सभी लोगों ने बहुत अच्छे से रिप्लाई किया। इसके बाद जो दोस्तों कमेंट आया था संचित बत्रा जी का रिप्लाई आया था, then अनु जी का रिप्लाई आया था। इन लोगों ने भी बहुत अच्छे से रिप्लाई किया। I hope आप लोग डेली ही ऐसे होमवर्क के रिप्लाई करते रहा करो ताकि आपको पता लगे आपको कितना याद हो रहा है करंट अफेयर। सो ट्रिक्स आपके काम आ रही है या नहीं आ रही। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का हमारा फर्स्ट क्वेश्चन। दोस्तों आज का हमारा जो फर्स्ट क्वेश्चन है, who has won the Pulitzer Prize for feature photography. इनमें से किसने पुलित्जर प्राइज़ जीता है? दोस्तों इस क्वेश्चन को most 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 important mark कर लेना। एक सौ एक परसेंट ये एग्जाम में किसी ना किसी एग्जाम में पक्का पूछा जाएगा। अभी आपको पता है जम्मू एंड कश्मीर से जो धारा हटाई थी उसके बाद जो वहाँ की क्या सिचुएशन थी उसको इन्होंने छुप छुप के फ़ोटोग्राफी की थी, छुप छुप के इन्होंने स्क्रीनिंग की थी। किसी ने सब्जी वाला बन के आलू की बोरी में छुपा के कैमरा वहाँ की फ़ोटोग्राफी की थी। तो इसी से रिलेटेड इनको ये प्राइज़ मिला है। प्राइज़ का नाम क्या है? Pulitzer prize. एग्जाम में ऐसे भी पूछा जा सकता है कि पुलित्जर प्राइज़ किसके लिए दिया जाता है, तो ये फोटोग्राफी के लिए दिया जाता है। एक चीज़ तो आपको याद रखनी है। तो क्वेश्चन में हमसे पूछ रहा है कि पुलित्जर प्राइज़ फीचर फोटोग्राफी के लिए कौन से किन किन को दिया गया। ऑप्शन आपके सामने यासीन दार को, मुख्तार खान को, चन्नी आनंद को, ऑल ऑफ the above, या फिर ऑप्शन वन एंड टू। इसका राइट आंसर आप लोगों को देना है। तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा ऑल ऑफ the above. इन तीनों को फीचर फोटोग्राफी के लिए पुलित्जर प्राइज़ दिया गया। अब बात आती है, क्वेश्चन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, एक सौ एक परसेंट एग्जाम में आएगा। तो बात आती है इसको याद कैसे करना है। तो इसको आप इस तरीके से याद करो। यहाँ से आप उठाओ यासीन नाम का एक बंदा था, ठीक है, और मुख्तार खान से उठाओ कि मुफ्त का खाना, मुफ्त का खाना। मैं दोस्तों अगेन रिपीट कर रहा हूँ, मैं सिर्फ याद करने की आपको एक ट्रिक बता रहा हूँ, तो इसको अदरवाइज़ मत लेना कि आप लोगों ने नाम कैसे बिगाड़ दी, इनको प्राइज़ मिला, इतने ऑनरेबल पर्सन है। मैं मानता हूँ ऑनरेबल, लेकिन सिर्फ याद करने की ट्रिक है, ठीक है। यासीन नाम का एक बंदा था जो कि मुफ्त का खाना खाता था। मुफ्त के खाने से क्या करोगे आप, मुख्तार खान, और मुफ्त का खाना खाने से उसको बहुत ज़्यादा आनंद मिलता था। इस तरीके से आप तीनों के याद नाम याद करोगे, ठीक है। यासीन नाम का एक बंदा था तो यासीन दार हो गया फर्स्ट नाम, मुफ्त का खाना खाता था। मुख्तार खान सेकंड नाम हो गया, मुफ्त का खाना खाने से उसको बहुत ज़्यादा आनंद मिलता था, तो आनंद से चन्नी आनंद से आप थर्ड नाम कनेक्ट कर पाओगे। अब जब भी आप ऑप्शन देखोगे इनके नाम आप लोग को याद आ जाएंगे। I hope ये क्वेश्चन अब आप लोग कभी नहीं भूलोगे।
तो चलिए मूव करते हैं हमारे अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला दोस्तों जो क्वेश्चन है, who has launch the operation Samudra Setu as a part of the effort repatriate Indian citizen overseas. जो भी भारत के लोग रहते हैं फॉरेन में, उनको वापस इंडिया में लाने के लिए एक ऑपरेशन सेतु स्टार्ट किया गया। तो हमें बताना है ये जो ऑपरेशन सेतु है ये किसने स्टार्ट किया है। ऑप्शन दोस्तों आपके सामने है, Indian navy, Indian army, Indian air force, NSG या फिर नन ऑफ the above. तो ये आपके सामने ऑप्शन है, ठीक है। इसका जो राइट आंसर होगा दोस्तों वो होगा इंडियन नेवी। इंडियन नेवी ने ऑपरेशन सेतु स्टार्ट किया, ऑपरेशन समुद्र सेतु स्टार्ट किया। बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है और इसको याद करने की आई थिंक ट्रिक की कोई भी ज़रूरत नहीं है, फिर भी मैं बता देता हूँ। तो यहाँ पे बात हो रही है समुद्र सेतु की, मतलब समुद्र के थ्रू जो बाहर लोग रह रहे हैं इंडिया के, उनको वापस लेके आना है इंडिया में। तो क्या नाम है, समुद्र सेतु। तो समुद्र सेतु से आप कनेक्ट कर पाओगे। इंडियन नेवी ही है जो समुद्र से रिलेटेड है, बाकी इंडियन आर्मी नहीं है, इंडियन एयरफोर्स नहीं है और एनएसजी भी नहीं है। अगर आपके ऑप्शन में एग्जाम एक ऑप्शन और आ जाए इंडियन कोस्ट गार्ड, तो ये भी आंसर नहीं होगा, इसको भी हटा देना। तो आंसर आपका क्या होगा, इंडियन नेवी, ठीक है। इंडियन नेवी का काम होता है जो समुद्र से लोगों को बाहर लेके आना, नेवी से आप समझ जाओगे, ठीक है। तो ये क्वेश्चन भी सिंपल से आप लोगों को याद हो जाएगा। तो चलिए मूव करते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। कल मैंने आप लोग को बोला था कि दो करंट अफेयर के क्वेश्चंस के साथ साथ मैं आप लोगों के लिए दो स्टडी क्वेश्चंस भी लेके आऊँगा। करंट अफेयर के क्वेश्चन मैं डेली बढ़ाऊंगा धीरे धीरे, अभी मेरे को थोड़ा सा टाइम नहीं मिल रहा, तो धीरे धीरे करंट अफेयर क्वेश्चन बढ़ाता रहूँगा, तीन चार पाँच छः दस तक लेके जाऊँगा, जिससे कि हम डेली दस करंट अफेयर के क्वेश्चन याद किया करें, ठीक है। तो आज मैं दो स्टडी के क्वेश्चन लेके आया हूँ। तो इसका राइट आंसर क्या है, इंडियन नेवी। अब बात आती है इंडियन नेवी डे कब मनाते हैं, इंडियन एयरफोर्स डे कब मनाते हैं, लगभग एग्जाम में पूछा जाता है। तो Indian day, Indian navy day कब मनाते हैं, तो इसका जो दोस्तों राइट आंसर होगा वो होगा चार दिसंबर को इंडियन नेवी डे मनाते हैं, ठीक है। अब बात आती है इसको याद कैसे करना है चार दिसंबर, तो navy N A V Y, N A V Y, navy में कितने लेटर्स है, चार है, एक दो तीन चार, तो चार दिसंबर से आप लोग कनेक्ट करोगे, ठीक है। इसको इस तरीके से याद करना है। अगला जो स्टडी क्वेश्चन है, इंडियन एयरफोर्स डे कब मनाते हैं। यहाँ पे क्या बात हो रही है, एयरफोर्स की, A I R F O R C, air force में कितने लेटर्स है, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, आठ लेटर है, तो आठ अक्टूबर को इंडियन एयरफोर्स मनाते हैं। इस तरीके से आप कनेक्ट कर पाओगे, ठीक है। अब कभी नहीं भूलोगे आप लोग ये वाली डेट्स, और बहुत ज़्यादा मोस्ट फ्रिक्वेंटली एग्जाम में पूछी जाती है, ठीक है। आई होप ये चीज़ें अब आप लोगों को क्लियर होगी। तो चलिए आज के लिए बस इतना ही रखते हैं, और कल का एक होमवर्क है आप लोगों के लिए। कल मैंने आप लोग को एक क्वेश्चन बताया था, आई ई ए ने एक रिपोर्ट जारी किया, उस रिपोर्ट के अकॉर्डिंग जो इंडिया की एनर्जी की डिमांड है वो कम हो चुकी है। तो आपको बताना है इंडिया की एनर्जी की डिमांड कितने परसेंट तक कम हो चुकी है। ऑप्शन आपके सामने दस परसेंट, बीस परसेंट, तीस परसेंट, चालीस परसेंट या फिर पचास परसेंट। इसमें से आपको रिप्लाई करना है। एक तो ये बताना है कि इंडिया की डिमांड कितनी कम हो चुकी है, एक आपको पूरे वर्ल्ड की डिमांड बतानी है कितने परसेंट तक कम हो चुकी है। इन दोनों का आपको रिप्लाई करना है। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करके जाना और कमेंट करके क्वेश्चंस का जवाब जरूर देना, और मैक्सिमम से मैक्सिमम अपने फ्रेंड्स के साथ वीडियो को जरूर शेयर करना।